Very good morning, most welcome my friend in our channel. आज हम लोग बात करते हैं कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना virus और उसके अपडेट्स और वैक्सीन्स का जो ट्रायल्स या अपडेट्स चल रहा है उनके बारे में। ओवरऑल ये वीडियो एक अपडेट्स है कोरोना virus के बारे में, क्या कौन सी वैक्सीन्स कब आने वाली है, कब तक आ सकती है, किस स्टेजेस पर है जाकर, और एक्चुअल में वैक्सीन्स कैसे बनाई जाती है। तो एक शॉर्ट वीडियो है कि कोरोना virus का अभी तक का अपडेट्स क्या है। आप सभी लोग देख रहे होंगे पूरे वर्ल्ड में अभी भी इसकी पैंडेमिक बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, बट कुछ कंट्रीज जैसे इंडिया में बहुत ही नॉर्मलाइज हो गया क्योंकि पेशेंट्स घटने लगे। और सबसे प्रॉब्लम होती है जाकर डेली वेज में लाइफ को चलाना भी होता है, तो पीपल्स कब तक डर के बैठेगा, मार्केट में क्या आएगा, अपनी जॉब सिक्योर करेगा, अपने वर्किंग कल्चर को लेकर बहुत सारी चीज़ें होती है लाइफ को चलाने के लिए। तो हमें वैक्सीन्स का तो वेट करना ही है, बट अपने आप को भी सुरक्षित रखना है। चलो तो आते हैं अपने कोरोना virus के अपडेट्स में क्या चल रहा है, कोरोना virus एक्चुअली किस तरीके के सिम्टम्स प्रोड्यूस करता है, कैसे हम इस चीज़ को जानते हैं। एक बार फिर से हम अपडेट्स करना चाहेंगे जाकर। मोस्ट कॉमनली ये डिफरेंट टाइप्स के इन्फेक्शंस हो सकते हैं, हमें कहाँ से इन्फेक्शंस हो रहा है जाकर, लेकिन जो सिम्टम्स होते हैं वो कॉमनली होते हैं। Fever, dry coughness, tired body, body का टायर्डनेस आना, तीन तो बहुत ही कॉमन सिम्टम्स हैं जो नॉर्मल फ्लू में भी ऐसे पाए जाते हैं, लेकिन ड्राई कफ का होना ही it's showing that you are the patient. और इसके बाद जो टेस्टेज होंगे जाकर वो भी हम पता कर सकते हैं जाकर। लेस कॉमन जो सिम्टम्स हैं कि पूरी बॉडी का पेन करना, सोर थ्रोट होना, या डायरिया टाइप का इन्फेक्शंस होना, या कंजवाइटिक्स डिसीज होना, हेडेक पूरी बॉडी में, loss of this taste of smell, ये बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम्स है। टेस्ट और स्मेल का लॉस हो जाना, पूरी बॉडी में रेसेस या डिकलराइजेशन ऑफ फिंगर्स का होना, ये सब दो चार ऐसे सिम्टम्स हैं जो आपको माइंड में रखने होते हैं कि कोरोना virus के इन्फेक्शंस में, क्योंकि आज इंडिया में मैक्सिमम में around seventy percent peoples are infected but they are asymptomatic या सिम्टमेटिक्स, ये डिफाइन करना ये आपको चेक के बाद ही पता लग सकता है जाकर। But due to we need to be one thirty crore के लोग हैं वहाँ पर आपको सर्वाइव भी करना है, तो we need कब तक हम आठ आठ महीने तक बैठ नहीं सकते, we must need to go for the work and jobs and other things. तो क्राउडेड होगा, मार्केट होगी, आप सभी हर सिटी में ऐसा चल रहा है जाकर। अब कोरोना virus एक आरएनए virus होता है जाकर, जो कि मैमल्स और बर्ड्स में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शंस काजिंग करता है, और ये रिस्पायरेटरी इन्फेक्शंस काजिंग करता है जाकर, specially for the common cold type of infections होता है, जो कि जितने भी कोरोना virus कॉमन कोल्ड ही काजिंग करते हैं जाकर एनिमल्स में और बर्ड्स में जाकर, स्पेशली इसमें मार्स भी है, सार्स भी है जाकर, और कोविड नाइन्टीन जो न्यूली आया जाकर virus वो आता है। ये राइनो virus का एक फैमिली है, उसी के सब फेमस स्पीसीज में आते हैं जाकर। In the cow and pig में ये डायरिया टाइप की इन्फेक्शन या इंसेफ्लाइटिस टाइप की इन्फेक्शन भी काजिंग करता है जाकर, ये भी रिपोर्टेड किया जाकर। अभी तक किसी भी वैक्सीन वैक्सीन जो भी जितने भी राइनो वायरसेस हैं उनमें ऐसा कोई virus नहीं जिसके लिए यहाँ पर वैक्सीन तैयार की जा सके, चाहे मार्स हो चाहे सार्स हो। हम इनको किसी भी किसी तरीके से एंटीबायोटिकली या अपने आप को सिक्योर कर सकते हैं इस टाइप के इन्फेक्शंस को, तभी हम इस चीज़ को रोक सकते हैं। तो ये अगर वैक्सीन्स आती है कोविड नाइन्टीन तो पहली वैक्सीन होगी जो राइनो virus के virus के अगेंस्ट में होगी जाकर। तो ये एक प्रकार का स्ट्रक्चर है virus का, जो आप देख सकते हैं जाकर virus किस टाइप का, इसके अंदर आरएनए मॉलिक्यूल्स है सिंगल स्टैंडर्ड, उसके ऊपर स्पाइक ग्लाइकोप्रोटीन्स हैं जाकर, एम प्रोटीन्स है और स्ट्रेस प्रोटीन्स है, एनवेलोप्स है जाकर, और भी ई प्रोटीन्स हैं जो इन्फेक्शंस काजिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं जाकर। Corona virus के इन्फेक्शंस में होने से और भी वैक्सीन्स डेवलप होने, पूरी पब्लिक या पूरे वर्ल्ड में एक क्वेश्चन आता है कि वैक्सीन्स कब तक आ सकती है, वैक्सीन्स है या नहीं है। कोई ऐसी वैक्सीन्स अभी तक मार्केट में नहीं है, मैंने ऑलरेडी बताया है। Will vaccines ready for the distribution, अभी कुछ ऐसा नहीं, क्योंकि सारी मैक मोस्ट ऑफ the common जो वैक्सीन्स है फेज थ्री ट्रायल्स पे पास कर रही हैं, हो रही हैं या अभी इंटर करने वाली हैं जाकर। कितनी सेफ होगी जाकर वैक्सीन्स, ये आने वाले टाइम पर ही बता पाएंगे कोई वैक्सीन्स कितनी हंड्रेड परसेंट सेफ होती है या नहीं होती है। ये जब तक हम पब्लिकली इसका एक फेज़ थ्री ट्रायल के बाद देखते नहीं है कि कितने symptoms by symptoms side effect हो रहे हैं या नहीं, इन तभी तक हम इस चीज़ को जान सकते हैं जाकर। How quickly they stop pandemic, ये कभी नहीं कह सकते कि कोई चीज़ है, क्योंकि हमारे पास पूरे वर्ल्ड में एक साथ वैक्सीन्स का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो सकता, तो कहीं ना कहीं ये वैक्सीन्स का सर्वाइवल होता रहेगा और इन्फेक्शन होता रहेगा। जिस तरीके से अगर पोलियो vaccines कभी बने हुए आज तक नहीं हो पाया इसका पूरी तरीके से वर्ल्ड में, तो इट इज़ नॉट पॉसिबल कि हम पूरी तरीके से किसी चीज़ को एलिमिनेट कर सकते हैं जाकर। और किस तरीके से वर्क करती है ये डिपेंड करती है किस तरीके से बनाई गई जाकर, M R N A based है, आर एन ए बेस्ड है, आर रिकॉम्बिनेंट डी एन ए बेस्ड है, प्रोटीन बेस्ड है या इनएक्टिवेटेड पार्टिकल टाइप की बेस्ड है जाकर। तो ये डिपेंडिंग अपॉन द किस तरीके से बनाई गई जाकर। ये कितनी सेफ होगी ये तो ऑलरेडी बोल चुका हूँ। Vaccines can be protect from the COVID nineteen, हाँ ये मे बी पॉसिबल कुछ ऐसी वैक्सीन्स पे वर्क हो रहा है कि साथ में जैसे मीजल्स की मे बी पॉसिबिलिटी इसको भी वैक्सीन्स का उसके साथ ज्वाइंटली या कंबाइंड वैक्सीन्स ऐसी हों कि दोनों चीज़ों पर इफेक्टिव हों, ये आने वाला टाइम बताया जाएगा। तो ये लॉन्ग टर्म प्रोटेक्शन देगी या नहीं, ये तो अभी कोई चीज़ें ऐसी नहीं है कि अभी तो सबसे मस्ट है कि हमारे पास वैक्सीन्स होनी चाहिए जाकर। तो ऐसा नहीं है कि हमारे पास कोई ऐसी वैक्सीन है जो लॉन्ग टर्म में इफेक्टिव होगी जाकर अभी से हम बोल दें, but we need to be process, we need to wait for that कि हमारे पास इस टाइप की वैक्सीन्स हों जो कि लॉन्ग टर्म इफेक्टिव हों कोविड नाइन्टीन के लिए भी। इस तरीके से हमारे पास टिटेनस की वैक्सीन्स होती हैं या रेबीज वैक्सीन्स होती हैं जो लॉन्ग टर्म की इफेक्टिव होती हैं जाकर, उसी तरीके से इस टाइप की वैक्सीन्स का डेवलपमेंट हो ताकि लॉन्ग टर्म में इफेक्टिव हो जाकर। टाइप आप जो सबसे ज़्यादा अभी मार्केट में चार पांच वैक्सीन्स हैं जो मार्केट में सबसे टॉप पे चल रही हैं जाकर, जिनके बारे में हो रहा है फेज थ्री ट्रायल पास कर रही है, फेज थ्री ट्रायल में है जाकर, सक्सेसफुल रेट इनका सेवेंटी से नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट के आसपास चल रहा है जाकर। कोविक्स के वैक्सीन के बारे में बोला गया जाकर, जो कि डब्ल्यू एच ओ स्पॉन्सर्ड है, ये भी काफ़ी अच्छी वैक्सीन है। स्पुतनिक भी वैक्सीन है जो कि रशियंस है, वो मैक्सिको द्वारा बनाई गई है जाकर। लेकिन इसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इसमें जो सैंपल साइज है बहुत ही छोटा साइज है, तो इसमें हम बोल नहीं सकते ये इसके साइड इफेक्ट होंगे कि या नहीं होंगे जाकर, तो we can not hundred percent sure, but इसकी जो सक्सेस रेट है ये नाइन्टी फाइव परसेंट के आसपास बोली जा रही है।
मॉडर्ना वैक्सीन है जो यूनिवर्सिटी ऑफ द ऑक्सफोर्ड ने बनाई है, जो 70% अराउंड इसकी सक्सेस रेट है, ये काफ़ी अच्छी है, ये काफ़ी अच्छे रेस में सबसे टॉप पे चल रही है जाकर। एस्ट्राजेनेका ये भी एक वैक्सीन का ट्रायल्स चल रहा है जाकर। फाइजर की एंड बायोएनटेक की जो वैक्सीन है ये भी फेज थ्री ट्रायल पास कर चुकी है, जो 90% के आसपास में सक्सेसफुल रेट बोला गया जाकर। बहुत सारी वैक्सीन्स जो मार्केट में है उनका सबसे मेन प्रायोरिटी होता है अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू एच ओ होता है जाकर कि इनकी लो कास्ट हो ताकि पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन को आसानी से अवेलेबल हो सके जाकर मार्केट में आ सके जाकर इस चीज़ को जा। और जो बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो इनके साथ अटैच्ड हैं और इस तरह के रिसर्च में फ्रंटियर मतलब तेज़ी से काम कर रही हैं जाकर, जिसमें मॉडर्ना है, इंस्टीट्यूट ऑफ पास्चर्स है, मार्क है, थेमिस है, एस्ट्राजेनेका यूनिवर्सिटी ऑफ द ऑक्सफोर्ड है, नोवैक्स है जाकर university of the Hong Kong, Clever biopharmaceuticals university of Queensland. ये सारी अभी जो फ्रंट लाइन पे जो सबसे टॉप पे चल रही हैं जाकर उनकी कंपनीज़ के बारे में। वैसे बहुत सारी और भी कंपनीज है जो फेज़ वन फेज़ टू ट्रायल्स में चलने से इंडिया में बहुत सारी ऐसी कंपनीज है जो चल रही हैं जाकर, इनके बारे में भी आने वाले टाइम में मे बी अपकमिंग 2021 में बहुत सारी कंपनीज अच्छे से रिजल्ट लेके आए, जो भी लेट चल रही हैं phase one trial phase two trial में चल रही हैं उनमें ज़्यादा ही इफेक्टिव हो एज कंपेयर टू इनकी जो कि 70% से 90% के बारे में बोल रही है, बट इनके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। इन चीज़ों के आने वाले वक्त ही बताएगा कौन कितने सक्सेसफुल है जाकर। तो यहाँ पर एक लिस्ट है जो बहुत जो ये वैक्सीन अभी टॉप पे चल रही हैं वो किस मैकेनिज्म के द्वारा बनाए गए हैं, कौन कौन से स्पॉन्सर हैं, कौन से ट्रायल्स पे चल रहे हैं, फेज थ्री ट्रायल्स में कहाँ कहाँ से हैं, इस चीज़ को देख सकते हैं जाकर। ए जेड वन टू टू जो कि हमारे university of Oxford, AstraZeneca, Quanic serum of institute of India द्वारा फेज थ्री ट्रायल्स में चल रहे, replication deficient viral vector based vaccine है जाकर, M R N A vax vaccine है फाइजर की और मॉडर्ना की एम आर एन ए बेस्ड है जाकर, कंसाइनो बायोलॉजिक्स की है जो कि रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन है जाकर, सिनवेक है जाकर, इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है जाकर, भारत बायोटेक जो इंडिया की सबसे टॉप लिस्ट कर रही है इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है जाकर, फेस ये सारी फेज थ्री ट्रायल्स पे चल रही है जाकर। जॉनसन एंड जॉनसन की एक वैक्सीन है नॉन रेप्लिकेटेड वायरल पार्टिकल्स पर बेस्ड है। वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजिक्स की जो है, जो जहाँ से ये virus स्टार्ट हुआ था चाइना में, वो इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है जाकर। नोवैक्स है जो भी नॉन नैनो पार्टिकल बेस्ड है जाकर। तो आने वाले टाइम में ये सारी वैक्सीन्स जो भी चल रही हैं फेज थ्री ट्रायल पास करके जैसे ही मार्केट में आएंगे तभी हमें इनके साइड इफेक्ट का सही से पता लग पाएगा कि कितना इफेक्टिव है कितना नहीं है। अब आते ही हम देखते हैं कि इंडिया में कौन-कौन सी ऐसी वैक्सीन्स हैं जो कि मार्केट में चल रही हैं जाकर। इंडिया में वैक्सीन्स के मामले में कोवैक्सीन्स है जाकर जो कि सबसे टॉप पे चल रही है जाकर, भारत बायोटेक्स की है जो कि इस चीज़ को आई सी एम आर के द्वारा कोलाबरेटेड है और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ virology इसको बना रही है जाकर। फेज थ्री ट्रायल पे चल रही। दूसरी है कोविशील्ड वैक्सीन है जाकर जो भी काफ़ी सक्सेसफुल है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाई जा रही है, फेज़ थ्री ट्रायल्स में चल रही जाकर, ये भी काफ़ी सक्सेसफुल बोली जा रही है सेवेंटी परसेंट के ऊपर के आसपास। दूसरी आती है जैकोइड आती है जाकर, जो जय जाइडस कैडिला के द्वारा बनाई गई जाकर फेज़ वन ट्रायल्स में चल रही है जाकर, इसका आने वाले टाइम में ज़्यादा इफेक्टिव बोला जा रहा है, ज़्यादा एक्टिव है और इफेक्टिव है नाइन्टी परसेंट के प्लस में। स्पुतनिक जो कि एक डॉक्टर रेड्डीज़ कंपनी द्वारा बनाई गई, फेज़ टू एंड थ्री ट्रायल के बीच में चल रही है। तो आने वाले वक्त में इन सारी वैक्सीन्स का जो इंडिया में है, इंडिया मेड वैक्सीन्स है, इनका सक्सेसफुल रेट कितना होगा ये डिफाई करेगा जाए, क्योंकि यहाँ पर इंडिया में एज ए चीप एंड ज़्यादा अच्छी वैक्सीन से मेडिसिन बनाई जाती हैं वर्ल्ड लेवल पर, ये एक पूरे वर्ल्ड को पता है जाकर। तो आने वाले वक्त में इस चीज़ को पता लगेगा। अब ओवरऑल वैक्सीन्स कैसे बनती है, किस तरीके की चीज़ें होती हैं, कितने स्टेजेस होते हैं जाकर, इन सारी चीज़ों को इस डायग्रामेटिकली एक एक्सप्लेनेशन है कि कोई भी वायरल पार्टिकल्स होता है तो बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं उसके अंदर, virus के अंदर जो भी डिसीज़ काजिंग करते हैं, आरएनए हो सकता है, प्रोटीन्स हो सकते हैं या और इन्फेक्टिव पार्टिकल्स हो सकते हैं। अगर उनको हम लैब में आइसोलेट करें और उनका हम रिसर्च करके या उनके द्वारा बनाई गई प्रोटीन्स को हम इंट्रोड्यूस करें जाकर रैबिट में या रैट में, एनिमल मेथड है जाकर, तो हम वहाँ पर ये पा सकते हैं कि कितना ये इफेक्टिव है कितना नहीं है। अगर उस चीज़ को हम ब्लॉक करें, उसकी इफेक्टिविटी, उससे डिसीज़ काजिंग करने को अगर हम एनिमल मॉडल में सक्सेसफुल होते हैं तो फेज़ वन ट्रायल में limited amount of human trials करते हैं जाकर, ह्यूमन में कितना सक्सेसफुल हुआ, फिर उसको लार्ज अमाउंट पे जाते हैं सेकेंड ट्रायल्स में, फिर थर्ड ट्रायल्स में जाकर और उससे बड़ी लार्ज पॉपुलेशन लेते हैं जाकर। अगर वहाँ हम सक्सेसफुल होते हैं जाकर तो हम मार्केट या मैन्युफैक्चरिंग की तरफ बढ़ जाते हैं जाकर फोर्थ ट्रायल्स में। तो ये एक ओवरऑल एक मेथड है जाकर रिकॉम्बिनेंट कोई भी टाइप की वैक्सीन्स हो जाकर, तो सबसे पहले मेथड होता है जाकर लैब बेस्ड मेथड, फिर एनिमल बेस्ड मेथड, फिर human based method. Human based method में थ्री थ्री कैटेगरीज रखी जाती हैं, small, large and extra large में, फिर वहाँ के बाद मैन्युफैक्चरिंग कैटेगरीज में रख देते हैं जाकर। तो ये ओवरऑल एक ऐसा वैक्सीन्स है जो कोविड नाइन्टीन का अपडेट्स है जाकर, कौन सी वैक्सीन मार्केट में आने वाली है या आ रही है या अभी किस ट्रायल्स में चल रही है जाकर, ये ओवरऑल है। तो होपफुली मार्च या अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक कोई भी वैक्सीन मार्केट में लॉन्च हो सकती है जाकर कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में जाकर। Hope you like this video. If you really like, please subscribe my channel. Thank you so much for watching and giving your time.